हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय चैनल Swati Arya. आज मैं बना रही हूँ वन के जी sooji halwa. बहुत अच्छा बना हलवा। वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। तो मैंने यहाँ पर ली हुई एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाला मैंने घी, उसमें डाल दी मैंने काजू बादाम। और काजू बादाम को मैं हल्का सा घी में फ्राई कर लूँगी, उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो मैंने इसे बिल्कुल हल्का सा फ्राई कर लिया और देखिए इसे निकाल लिया। उसके बाद मैंने डाल दी इसमें मैंने किशमिश डाल दी और किशमिश को भी हम फ्राई कर लेंगे। किशमिश को डालने से किशमिश थोड़ी सी फूल जाती है, तो देखिए फूल गई किशमिश। अब इसे निकाल लेंगे। आपको जो ड्राई फ्रूट पसंद है वो इसमें डालिए और जो पसंद नहीं है उसको आप स्किप कर सकते हैं। अब इसे घी में मैंने डाल दिया एक किलो सूजी और सूजी को घी में डालने से उसका जो सूजी जलती नहीं है और खुशबू बहुत अच्छी आती है। और इसे लगातार चलाते हुए मैंने इसे सेका और गैस का फ्लेम मैंने इसमें मीडियम रखा। बहुत आराम से इसको मैंने सेका और बहुत अच्छी खुशबू आने तक, बढ़िया इसका कलर गोल्डन ब्राउन होने तक इसे मैंने सेका। और ये देखिए धीरे धीरे सूजी सिक रही है। सूजी सिक रही है जब तक हम इसका बनाएंगे शीरा, उससे सूजी का हलवा बहुत अच्छा बनता है दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर एक किलो सूजी के लिए एक किलो ली हुई है चीनी और इसकी तीन गुना डाला मैंने पानी इसमें मैंने। तो ये डाला मैंने एक लीटर पानी, ये दो लीटर और तीन लीटर करके मैंने इसे पानी डाला। अब इस पानी को हम गर्म करेंगे, थोड़ा बॉईल करेंगे, ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, बस गर्म करना है ताकि चीनी मेल्ट हो जाए। इतना ही हमें पानी गर्म रखना है इसके लिए। तो मैंने तीन गुना पानी इसमें डाल दिया। अब इसे हम गैस पर रख देंगे और साथ में साथ में सूजी को भी मैं चेक चला रही थी ताकि वो लगे ना, कढ़ाई में जले ना। तो देखिए इधर सूजी सिक रही है और इधर सूजी के हलवे का पानी गर्म हो रहा है। सूजी सिक रही है। अब तक मैंने यहाँ पर इलायची और चीनी को पीस लिया। इलायची डालने से सूजी का जो हलवा का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और देखिए इसे लगातार सेकना है चलाते हुए, तो इसे हम अच्छे से सेकना है, लगातार चलाते हुए सेकना है। तो देखिए सूजी भी सिक रही है, उधर पानी भी गर्म हो रहा है। तो सूजी को मैंने लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लिया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक किलो घी। तो एक किलो सूजी के लिए आपको एक किलो घी लगेगा हलवे बनाने में। और थोड़ा सा मैंने बचाया है इसमें हलवा, मैं बाद में डालूँगी क्योंकि हलवा में ऊपर से घी डालने से उसका जो कलर ना बहुत अच्छा आता है, एकदम शाइनिंग सा हलवा बनता है।
और थोड़ा सा मैं इसे हलवा है ना घी में सेकूँगी अच्छा गोल्डन ब्राउन आने तक, उससे कलर सूजी के हलवे का बहुत अच्छा आएगा। क्योंकि सूजी का हम पानी डालने से उसका कलर एकदम लाइट सा हो जाता है। तो मैंने इसमें इसे अच्छे से सेक लिया और देखिए कितना अच्छा हो गया है, एकदम बराबर मात्रा डालने से सूजी का हलवा बहुत अच्छा बनता है। देखिए ये सूजी का हलवा बन रहा है जब तक मैंने ना ड्राई फ्रूट्स को पीस लिया और देखिए कितना प्यारा कलर आ गया, गोल्डन कलर आ गया है। सूजी का एक दाना जो है कलर अच्छा हो गया है। अब देखिए मैंने पानी जो गर्म हो गया था वो डाल रही थी इसमें, तो इसकी बहुत भाप आ रही थी मेरे हाथों में। मैंने थोड़ा डाला और फिर से हिलाया और ये देखिए मेरे हाथ से जो तपेली रखी थी उस पर वो फिसल गई थी और मैं बच गई थी। मेरा बिल्कुल हाथों में बिल्कुल गरम गरम लग रहा था, उसकी भाप फिर मेरे हाथ में आ रही थी। और ये देखिए फिर भी मैंने डाला पानी इसमें और गरम गरम पानी जब डाला ना इसमें तो इसका दाना एकदम सॉफ्ट हो गया, एकदम बहुत ही सॉफ्ट हो गया हलवा। और देखिए कितना प्यारा इसका कलर आया है सूजी के हलवा का, आप देख सकते हैं। बहुत अच्छे तरीके से मैंने इसको सेका और उसमें जो डाला ना पानी मैंने गर्म करके चीनी, तो उससे इसका दाना बहुत सॉफ्ट हो गया। और मेरे हाथ में जो थोड़ा सा मुझे गर्म लग गया था, वो जब मैंने गर्म गर्म पानी जब डाला सूजी में तो उसकी भाप मेरे हाथ अंगुली में लग गई थी। फिर मम्मी को मैंने बुलाया, मेरी सासू माँ को, फिर उन्होंने थोड़ा सा इसे अच्छे से मिलाया। तो ये हलवा मैं बनाया था मेरे हस्बैंड के ऑफिस के लिए और वहाँ पे गणपति विसर्जन के समय तो उनको सूजी हलवे का घर से बोला गया था, इसलिए हम बना रहे हैं सूजी का हलवा एक किलो सभी के लिए। इसे अच्छे से मिला लेंगे हम। और जैसे जैसे मिला रहे थे ये पानी पीती जा रही थी सूजी, सूजी बहुत पानी पी रही थी। तो मैंने इसमें पानी और जो पानी फैल गया था तो और गर्म करके उसमें चीनी डाल के उसे गर्म किया और वापस से इसमें डाला हलवे में और उसे अच्छे से मिलाया, ताकि मैं चाह रही थी कि सूजी का हलवा ऐसा बने जो एकदम बहुत सॉफ्ट हो, क्योंकि सूजी एक घंटे के बाद सूजी का हलवा बहुत ड्राई सा हो जाता है। तो मैं चाह रही थी कि सूजी का हलवा बहुत सॉफ्ट और मुलायम बने। और देखिए मैंने पानी डाल दिया इसमें अच्छा उबला हुआ और ये डाल दिया मैंने चीनी और इलायची का पाउडर और इसे मैंने अच्छे से मिला लिया। देखिए मैं इसमें और डाल रही हूँ पानी, क्योंकि सूजी पानी बहुत ज़्यादा पी रही थी और थोड़ा पानी फैल भी गया था, तो अंदाज़ा नहीं हो रहा था कि हम कितना इसमें पानी डालें। और इसे मैंने अच्छे से मिला लिया। देखिए <clears throat> हम दोनों मिलकर बना रहे हैं अभी यहाँ पर और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं सूजी का जो कलर है वो कितना बढ़िया आया है, सूजी कितनी नरम और मुलायम और हलवा बहुत ही शानदार बना था ये वाला। और थोड़ी देर बाद ही देखिए इसका जो पानी है वो एब्जॉर्ब हो गया सूजी में। ये देखिए कितना नरम बना है। दोस्तों आपको थोड़ा सा मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे फॉलो कीजिएगा इंस्टाग्राम पर Swati Arya, यूट्यूब पर मेरी आईडी है। और देखिए इसे अच्छे से मिला लिया।
अब इसमें डालेंगे हम ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पर ड्राई फ्रूट को पीसा था, हल्का दरदरा रखा था मैंने इसमें ड्राई फ्रूट्स को। अब ड्राई फ्रूट्स को हम हलवे में अच्छे से मिला लेंगे। और देखिए मैं यहाँ पर दो चमचे का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा हलवा था। और ये कढ़ाई मेरे पास सबसे बड़ी कढ़ाई मेरे घर में यही वाली कढ़ाई थी और <clears throat> इसलिए अच्छे से मिलाते नहीं बन रहा था मुझसे। तो मैंने यहाँ पर दो चमचे का इस्तेमाल किया और इसे अच्छे से मिला लिया। और थोड़ा सा जो घी बचा हुआ था वो मैंने ऊपर से डाल दिया ताकि इसमें एक शाइनिंग से आए, हलवा बहुत अच्छा लगे। तो ऊपर से ये घी डाल दिया और जो किशमिश और चावल रखी थी वो भी मैंने डाल दी और इसे मिला लिया। और देखिए कितना बढ़िया हलवा बनकर तैयार हो गया है। और एक एक दाना इसका बहुत सॉफ्ट था, बहुत मुलायम हलवा बना था, बहुत ही अच्छा हलवा बना था। मैं आपको दिखाती हूँ। और ये देखिए पास से, तो ये देखिए घी ऊपर हल्का सा दिख रहा है और एक ये एकदम सॉफ्ट सा मुलायम सा मुंह में घुल जाने वाला हलवा बना है ये। देखिए बहुत ही प्यारा हलवा बना है दोस्तों, ये बहुत टेस्टी बना। मैंने अपनी ज़िंदगी में पहली बार बनाया इतना एक किलो सूजी का हलवा और बहुत अच्छा बना। सो, यही था मेरा आज का वीडियो दोस्तों। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और फॉलो कीजिएगा मुझे इंस्टाग्राम पर। और देखिए बहुत मुलायम बना है। तो thank you watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.